सोचिए कितना अच्छा होगा कि अभी जो हम लोग हर एक विश्वविद्यालय के लिए अलग अलग रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं, उनकी काउंसलिंग प्रोसेस में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ऐसा हो कि सभी विश्वविद्यालय का एक काउंसलिंग हो। मैं बात कर रहा हूं कॉमन काउंसलिंग की, लेकिन फिलहाल ज्यादा खुश मत होइए, 2023 में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है और ना ही ये इतना ये आसान प्रोसेस है। कॉमन काउंसलिंग होने की संभावना है 2024 से। क्या है पूरा मामला, क्या है पूरी बात, ये ऑफिशियल बातें हैं या ऐसे ही प्रेडिक्शन हो रहा है, सारी बातें मैं इस वीडियो में करने वाला हूं। यूजीसी के चेयरमैन एम जगदीश कुमार जी ने यह बात बोला है कि वो इस चीज का प्लान कर रहे हैं कि अगले साल से कॉमन काउंसलिंग करवाई जाए। कॉमन काउंसलिंग का मतलब क्या होता है वो समझ लीजिए पहले। जैसे कि अभी क्या है कि आपको डीयू के लिए अलग रजिस्ट्रेशन करना है, बीयू बीएचयू के लिए अलग रजिस्ट्रेशन करना है, दोनों की काउंसलिंग प्रोसेस इंडिविजुअल है, मतलब अपनी अपनी काउंसलिंग प्रोसेस है, उसमें आपको पार्टिसिपेट करना है। इसी तरीके से सारे विश्वविद्यालयों का यही पैटर्न है। अब इसमें क्या होता है कि मान लीजिए आपको टोटल 30 जगहों पे फॉर्म भरना, तो आपको 30 बार रजिस्ट्रेशन करना होगा, प्लस जो आपकी खर्चाएं आएंगी वो तो अलग मैटर है। इसी चीज को यहां पर ये खत्म करने जा रहे हैं और जो आपके देश के 43 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं उसमें जो है वो एक कॉमन काउंसलिंग करवाएंगे। मतलब आपको तिरालीसों यूनिवर्सिटीज के लिए एक काउंसलिंग प्रोसेस में पार्टिसिपेट करना है। जैसे कि जेई में होता है कि आपके ढेर सारे एनआईटी हैं, ढेर सारे आईआईटीज हैं, लेकिन उनकी एक कॉमन काउंसलिंग होती है, एक ही बार रजिस्ट्रेशन करना होता है, उसमें अपनी कॉलेज की प्रायोरिटीज देनी होती है, उसके बाद आपको वहां पर आपके मेरिट के बेसिस पे अलॉट किया जाता है। उसी तरीके का कुछ प्रोसेस ये भी अपनाना चाह रहे हैं, जो कि बहुत ही बढ़िया होगा। अब 2024 इनका प्लान है, लेकिन ऐसा ये बिल्कुल नहीं कह रहे हैं कि हम 2024 में लॉन्च कर ही देंगे, ऐसा भी नहीं कह रहे हैं। अब उसमें इन्होंने क्या-क्या बातें बोली वो मैं बता देता हूं। थोड़ा सा आपको ये क्लियर नहीं दिखेगा क्योंकि ये जो भी ट्वीट में ये जो पेज लगाया गया वो क्लियर नहीं, लेकिन मैं आपको पढ़ के समझा देता हूं। एम जगदीश कुमार जी ने यहां पर क्या बोला कि सीयूईटी जो है वो देश का बहुत पॉपुलर एग्जाम हो चुका है, 15-16 लाख बच्चे एग्जाम दे रहे हैं तो पॉपुलर तो है ही। हायर एजुकेशन में नामांकन को देखें तो करीब 70% छात्र ग्रेजुएशन स्तर पर बीए, बीकॉम, बीएससी कोर्सेज पढ़ते हैं। जिस तरह से एनआईटी, आईआईटी के लिए कॉमन काउंसलिंग होती है, उसी तरीके से सीयूईटी के स्कोर के आधार पर ग्रेजुएशन कोर्सेज के लिए कॉमन काउंसलिंग हो सकती है। ठीक है, वो बात यहां पर इन्होंने बोला। इन्होंने कहा कि केंद्रीय तिरालीस केंद्रीय विश्वविद्यालयों में यह प्रयोग शुरू किया जा सकता है। इन्होंने हर चीज एक संभावना के आधार पर बोला, ये नहीं कहा कि ऐसा होगा। कह रहे हैं कि हम लोग तिरालीस जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है उसमें ये प्रैक्टिस को एक बार एक्सरसाइज कर सकते हैं, ताकि सीयूईटी रिजल्ट आने के बाद छात्रों को दाखिले के लिए अलग-अलग यूनिवर्सिटी में आवेदन ना करना पड़े। दूसरे संस्थान अपने अपने स्तर पर काउंसलिंग करेंगे। इसके लिए एक खास सॉफ्टवेयर भी बनाना होगा। सीयूईटी के 2 साल के डेटा के आधार पर टेस्ट रन भी करना होगा। मतलब वो कह रहे हैं कुछ चीज को हमको चेक करना होगा और उसके बाद ही हम लोग यहां पर इस चीज को यहां पर लॉन्च कर पाएंगे। यही बात इन्होंने यहां पर बोला है। तो संभावना है, लेकिन 2024 से अगर ऐसा होता है, अगर ये बात आ गई है, इसका मतलब इस पे काम किया जाएगा और ये बहुत ही अच्छी चीज है। हमने इसको पिछले साल ही बोला था कि कम से कम ऐसा होगा तो बच्चों के लिए बहुत आसान हो जाएगा, नहीं तो बहुत मुश्किल हो जाता है कि वो हर जगह रजिस्ट्रेशन करवा सकें।
लगभग लगभग 200-220 इंस्टीट्यूट जो है वो सीयूईटी से जुड़े हुए हैं। सब में बच्चा रजिस्ट्रेशन कर पाए इसकी संभावना बहुत ना के बराबर होती है, ये पॉसिबल भी नहीं हो पाता है, कहां से वो करेगा। और अगर सब मान लीजिए सौ सौ दो दो सौ रुपए भी फीस ले तो कितनी वो फीस भरेगा। तो ये चीजें जो है वो कॉमन काउंसलिंग के थ्रू हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन ये ऐसा हो ये तो बहुत अच्छी चीज है, लेकिन इसके बैक एंड पे जाएंगे तो काफी समस्याएं भी होती हैं, क्योंकि हर एक यूनिवर्सिटी का अपना एक पैटर्न है, उसका एडमिशन प्रोसेस थोड़ा अलग है, उसमें कोर्सेज अलग हैं, उनमें कोर्सेज में प्रेफरेंसेस अलग अलग तरीके से होते हैं। अभी आप डीयू और बीएचयू ही देख लो तो उसमें अगर आप बीए कोर्स पकड़ लो, बीएससी कोर्स पकड़ लो, कोई भी कोर्स पकड़ लो, दोनों का पैटर्न ही अलग है। बीएचयू में बीए आर्ट्स और बीए सोशल अलग अलग करते हैं, बीएचयू डीयू में ऐसा कुछ नहीं है। डीयू में ऑनर्स का मतलब अलग है, बीएचयू में ऑनर्स का मतलब अलग है। तो थोड़ा सा यहां पर जो है वो वेरिएशंस बहुत ज्यादा है यूनिवर्सिटीज में कोर्सेज को लेके, तो सबको एक जगह पर कॉमन काउंसलिंग के थ्रू लाना आस थोड़ा मुश्किल है, लेकिन अब मुश्किल है उसी चीजों को अगर ये सॉल्व करेंगे तभी तो अच्छा हो पाएगा सिस्टम। तो सोचे और उस पर वर्क करना चालू करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब 2024 में ऐसा होता है नहीं होता है वो तो समय ही बताएगा, लेकिन ऐसा होता है तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। तो फिलहाल अभी जो 2023 के स्टूडेंट्स वो परेशान ना हो, उनके काउंसलिंग प्रोसेस में Malviya Academy पूरी तरीके से मदद करेगा। जो भी चीजें जैसे जैसे स्टेप वाइज चलती जाएंगे, जितने यूनिवर्सिटीज के आते जाएंगे काउंसलिंग प्रोसेस, उसमें आपको हमारी तरफ से पूरी तरीके से आपको यहाँ पर डेमो दिया जाएगा, सब कुछ आपको वहां पर बताया जाएगा, उसके लिए आप परेशान ना हो, ठीक है। चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही, बहुत बहुत।